This is Viran Ramaita, welcome you all on the Memory Genius channel. कल हमने एक status लगाया था अपने WhatsApp पे की बल, बुद्धी और विद्या. अगर ये तीन गुण आप में हैं तो आप यूनिवर्स में कुछ भी जो है वो एचीव कर सकते हैं. तो ये जो तीनों qualities हैं बल, बुद्धी और विद्या. तो काफी सारे students ने पूछा की सर बल, किस टाइब का बल, या किस टाइब की बुद्धी, या किस टाइब का विद्या, जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं. तो आज का वीडियो जो है वो इसी topic पे है, देखिए most important thing जो इस universe में है, आपका शरीर और आपका मन, जिस चीज के उपर based है, वो semen है, semen energy है. तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि semen के अंदर दो important parts है, इसे आप बहुत ध्यान से समझें, एक part है जो physical reproduction के लिए use होता है, life create करने के लिए use होता है, जो कि एक divine act है, जिसे आप sex बोलते है, second जो part है, वो energy है, वो augers है, वही energy है, जो हमारे mental level को strong करती है, या हमारी physical strength को strong करती है, और जिस energy से हम कुछ भी achieve कर सकते हैं इस universe में, तो semen जो है, वो most powerful fluid है, अगर आप waste कर रहे हैं, तो आप अपनी life को waste कर रहे हैं, right, तो आप brave बनिए, इसका जो retention है, वो most important है, देखिए, semen retention एक part है, right, second जो phase है, वो semen transmutation है, जो की शरी विद्या साथना से ही possible है, right, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा, कि अगर semen retain होता है, और उसका transportation होता है, तो ये तीन चीजे जो हैं, हमारी life के अंदर आती हैं, देखिए, बल, बल से मेरा अभी पराए, physical strength से भी है, बल से मेरा अभी पराए, आत्म बल से भी है, right, तो ये दोनों जो strength हैं, ये most important है, आप physically भी strong होने चाहिए, और आप mentally भी strong होने चाहिए, ये तो हुआ बल, तो ये दोनों प्रकार के जो बल हैं, बहुत असानी से आपको इस simen energy से, इस augus energy से आपको मिलते हैं, second है बुद्धी, देखिए, बुद्धी का मतलब intellect है, English में इसको intellect बोलते हैं, और ये जो बुद्धी होनी चाहिए, ये सत मार्ग पे चलने वाली होनी चाहिए, right, तो जो बुद्धी है, वो कुशागर होनी जाए, ये sharp intellect, right, तो कुशागर बुद्धी अगर हो, तो देखिए, कुछ भी जो है, इस इंसार में पाया जा सकता है, और ये simen energy से ही, जो है, हमारी बुद्धी कुशागर होती है, देखिए, हमारा जो मस्तिशक है, जो brain है, उसके अंदर जो tissues हैं, cells हैं, उनका अगर physical composition आ बनी है, same element symbol के, सिमन बना है, तो एक तरह से आप ये कह लिजीए, कि सिमन जो है, वो brain का food है, right, means, सिमन का मतलब intelligence है, right, तो ये बलकी में बात कर रहा था, बुद्धी की बात कर रहा था, अब मैं आ रहा हूँ, विद्या पे, देखिए, विद्या का मतलब मेरा art से है, right, I think, सोला कलाएं, इस universe में बताई गई है, कि 16 arts, जो है, अगर वो कोई मनुश्य सीख ले, तो फिर वो भगवान कृष्ण के बराबर जो है, वो हो जाता है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण में, सोला कलाएं, वो संपूर थे, right, और ब्रह्म चरे का पालन अगर वो करता है, अ वो intelligence, जिसकी आपको need है, इन सभी arts को सीखने के लिए, वो semen energy आपको provide कर सकते हैं, तो आप ये जो semen है, इसका wastage जो है, आप नहीं करें, इसका purpose, जब इसका, जिस purpose के लिए ये use होना चाहिए, उसी purpose के लिए आप इसको use करें, right, और जो second part है, transmutation, देखिए, वो energy आप apply कर अपने goals में, right, जो भी आपने goal decide किया है, उसको आपको achieve करना है, तो उसको achieve करने में वो लगाओ, तो semen ही है, जो आपको बल देता है, आपको buddhी देता है, और आपको vidya achieve करने में आपकी help करता है, तो शरी हनुमान चाले साब में बहुत सुन्दर रुप से ये बताया है, कि बल बुद्धी विद्या देही, हरलो कलेश विकार, right, तो अगर ये तीन गुण अगर आपकी life में आ जाएं, तो जितने भी type के कलेश है, आपकी life में, जितने भी type के conflicts है, right, वो आपकी life से दूर हो जाएंगे, right, तो देखिए वीडियो बनाने का जो मेरा उदिश्य है, आप सभी को motivate करना है, इस सत मार्ग के लिए, जिसे आप ब्रमचरे का मार्ग कहलो, या फिर श्री विद्या साथना का मार्ग कहलो, right, मैं चाहता हूँ कि आपकी जो life है, वो पोलिश हो, और जो भी आपने लक्षे रखा है, उस लक्षे को आप easily achieve कर पाएं, केवल इतनी आपकी आपकी सुगू मैं चाहता है, मैं जिसे से लगड़ा है, पुम कहलो, आपकी आपकी सुग्यों के लिए के लिए इतनी करता है, बालों है।